वैज्ञानिकों ने आखिरकार 14 अप्रैल 1912 को रात 11:40 बजे titanic के बारे में सच्चाई बता दी। RMS Titanic के साथ एक भयानक दुर्घटना हुई जिसके 3 घंटे बाद उसकी अंतिम मृत्यु हो गई। 15 अप्रैल की सुबह 2:20 बजे तक अपने समय का सबसे बड़ा जहाज अटलांटिक महासागर की बर्फीली ठंडी सतह के नीचे पूरी तरह से गायब हो गया था। titanic ने अपने साथ 1500 से अधिक जिंदगियां ली ली क्योंकि यह पानी में डूबकर कब्र में समा गया था। ये जहाज पर सवार सभी लोगों का 2/3 से अधिक है। इतनी सारी मौतों का कारण बनी इस भयानक आपदा का कारण एक हिमखंड था जिससे जहाज दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, या ऐसा हमें हमेशा बताया गया है।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
लेकिन वैज्ञानिकों के हालिया निष्कर्षों ने इस सिद्धांत को खारिज कर दिया है। इस वीडियो में हम आपको वो पूरा सच बताएंगे जो 100 साल से भी ज्यादा समय से दफन है। 882 फीट 9 इंच लंबा, 92 फीट चौड़ा, 175 फीट ऊंचा और 46,328 टन की उपयोग योग्य मात्रा के साथ titanic अविनाशी लगता था। लोग उसके असंख्य मार्गों और डेक पर मीलों तक चल सकते थे। यहां तक कि जहाज के अधिकारियों को भी इस विशाल निर्माण के आसपास अपना रास्ता याद करने में 2 सप्ताह से अधिक का समय लगा। titanic में 4 विशाल धुएं के ढेर थे। उनमें से प्रत्येक का वजन 60 टन था और वे डेक से 81.5 फीट ऊपर फैले हुए थे। यात्रियों को प्रतिदिन उड़ने वाली 100 टन कालिख से बचाने के लिए इतनी प्रभावशाली ऊंचाई आवश्यक थी। और भी अधिक आश्चर्यजनक और भव्य दिखने के लिए स्मोकस्टैक्स को 30 डिग्री के कोण पर रखा गया था। जहाज की लागत भी कम विस्मयकारी नहीं थी। इसके निर्माण में 7.5 मिलियन डॉलर की लागत आई थी। यदि हम आधुनिक विनिमय दरों और मुद्रास्फीति को ध्यान में रखें तो 2016 में वे $166 मिलियन का भुगतान करेंगे। आश्चर्य की बात यह है कि यह 1997 में विश्व प्रसिद्ध फिल्म titanic के निर्माण से भी सस्ता होगा, जिसकी लागत 200 मिलियन डॉलर थी। हारलैंड और वोल्फ शिपयार्ड ने जहाज बनाने के लिए 3000 लोगों को काम पर लिया। विशाल श्रम शक्ति के सप्ताह में 6 दिन सुबह 6 बजे से काम करने के बावजूद भी इस महान कार्य को पूरा करने में 26 महीने लग गए। इस महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने में 26 महीने लगे। यह एक कठिन और जोखिम भरा काम था। बिना किसी सुरक्षा रस्सियों के 20 मंजिला इमारत की ऊंचाई पर कुछ करने की कल्पना करें। लेकिन इन लोगों को अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए पैसों की जरूरत थी।
बिल्डरों को प्रति सप्ताह 2 पाउंड मिलते थे, जो ज्यादा नहीं लगता, लेकिन उस समय ये प्रतिस्पर्धी वेतन था। दुर्भाग्य से निर्माण प्रक्रिया के दौरान 8 लोगों की मृत्यु हो गई और 246 घायल हो गए। इसलिए ये समझना वास्तव में कठिन है कि इतना जटिल तंत्र, इसके निर्माण पर किए गए सभी कार्यों, प्रयासों और प्रयासों और धन के बावजूद केवल एक हिमखंड के कारण डूब सकता है। खैर, नए निष्कर्ष हमें यह विश्वास करने का कारण देते हैं कि तबाही का मूल कारण बर्फ नहीं, बल्कि आग थी। पत्रकार सना मैलोनी 30 से अधिक वर्षों से titanic के भाग्य का अध्ययन कर रही हैं। उन्होंने ही जहाज के पतवार पर 30 फुट लंबे विशाल काले धब्बे की खोज की थी। उन्होंने ही जहाज के पतवार पर 30 फुट लंबे विशाल काले धब्बे की खोज की। titanic के रवाना होने से पहले ली गई एक तस्वीर की जांच करने के बाद उन्होंने इस पर ध्यान दिया। पत्रकार को पहले से अप्रकाशित तस्वीरों का एक एल्बम मिला जिसमें जहाज के निर्माण और उसकी पहली और आखिरी यात्रा की तैयारियों को दिखाया गया था। किसी के ध्यान देने से पहले आग बहुत उच्च तापमान पर 3 सप्ताह तक जलती रही होगी। धातुकर्म विशेषज्ञों को यकीन है कि ऐसी स्थितियां धातु को आसानी से कमजोर कर सकती हैं, जिससे इसकी ताकत 75% तक कम हो सकती है। इसीलिए हिमखंड को जहाज के किनारे में छेद करने में कोई परेशानी नहीं हो। आग के लिए यह असंभव होता। लेकिन ये तथ्य कि हिमखंड ठीक उसी स्थान पर टकराया जहां क्षतिग्रस्त धातु थी, titanic की दुखद घटनाओं की श्रृंखला में अविश्वसनीय कड़ियों में से एक है। परियोजना के प्रबंधन को आग और इस तथ्य के बारे में पता था कि जहाज को उस घातक यात्रा पर नहीं जाना चाहिए था, लेकिन इसका मतलब जहाज के मालिकों के लिए दिवालियापन होता। बात यह है कि उस समय पूरे देश में खनिक हड़ताल पर थे, इसलिए titanic को सहारा देने के लिए कोयला नहीं था। लेकिन टिकट पहले ही बिक चुके थे और अन्य जहाज रद्द कर दिए गए थे क्योंकि हर कोई मानव जाति के लिए ज्ञात सबसे बड़े जहाज पर सबसे पहले जाना चाहता था। इसीलिए titanic के मालिकों ने जितना भी कोयला मिला खरीद लिया और यहां तक कि अन्य जहाजों से भी कोयला खरीद लिया। यात्रा रद्द करने का सवाल ही नहीं उठता। इसलिए सच्चाई को छुपाने के लिए जहाज को इस तरह मोड़ा गया कि आग के निशान गोदी से दूर समुद्र की ओर हों, इसलिए यात्री उन्हें देख नहीं सके। इस प्रकार यात्रा शुरू हुई। titanic का इंटीरियर लंदन के रिट्स होटल पर आधारित था। भव्य सीढ़ियां जहाज के 10 डेक में से 7 से नीचे चली गईं। इसे चित्रों, कांस्य करूबों और ओक पैनलिंग से सजाया गया था। प्रथम श्रेणी के यात्रियों के लिए सुविधाओं में गर्म पानी के साथ एक स्विमिंग पूल, एक तुर्की स्नान, एक जिम, एक स्क्वैश कोर्ट और एक ब्यूटी सैलून शामिल थे। महिलाएं रात के खाने के लिए तैयार होने में मदद के लिए किसी स्टाइलिस्ट को भी ऑर्डर कर सकती हैं।
उनके पास अटलांटिक डेली बुलेटिन नामक एक जहाज पर समाचार पत्र था। यहां तक कि प्रथम श्रेणी के यात्रियों के कुत्तों के लिए भी एक विशेष स्थान था। पालतू जानवरों को खाना खिलाया जाता था, सैर पर ले जाया जाता था और यात्रा के दौरान उन्हें प्रशिक्षित भी किया जा सकता था। प्रथम श्रेणी के भोजन में 13 व्यंजन शामिल थे, प्रत्येक की अपनी वाइन थी। वे एक बड़ा अवसर थे जो लगभग 5 घंटे तक चला। वहां 1500 बोतल शराब, 20,000 बोतल बियर और 8,000 सिगार थे। फिर भी कोई दूरबीन नहीं थी। ये तथ्य उल्लेख के योग्य क्यों है? क्योंकि दूरबीन होने से titanic को बचाया जा सकता था। दुर्भाग्यपूर्ण घटनाओं की श्रृंखला में यह एक और दुखद संयोग है। उस समय सोनार प्रणाली नहीं थी, इसलिए किसी जहाज के आगे के खतरों का पता लगाने के लिए विशेष लोग दूरबीन का उपयोग करके निगरानी रखते थे। लेकिन titanic पर लगे दूरबीनों को एक विशेष डिब्बे में बंद कर दिया गया था। लॉकर की चाबी रखने वाले एकमात्र व्यक्ति सेकंड ऑफिसर डेविड ब्लेयर को अंतिम समय में बदल दिया गया। उसे जहाज छोड़ने की इतनी जल्दी थी कि वो चाबी अपने प्रतिस्थापन को सौंपना भूल गया। इस घातक विस्मृति का पता केवल 3 दिन बाद चला, जब जहाज पहले से ही समुद्र में था। यदि चालक दल को दूरबीन मिल गई होती तो उन्होंने हिमखंड को पहले ही देख लिया होता और दुर्घटना से बचने के लिए उनके पास पर्याप्त समय होता। शायद दुर्घटना को टाला भी जा सकता था यदि जहाज गति सीमा का उल्लंघन न कर रहा होता। वे निर्धारित समय से पीछे हो रहे थे और यह अस्वीकार्य था क्योंकि इससे titanic की प्रतिष्ठा बर्बाद हो सकती थी। इसीलिए जहाज जिस गति के लिए डिजाइन किया गया था उससे कहीं अधिक गति से आगे बढ़ रहा था। एक और आपराधिक लापरवाही जीवनरक्षक नौकाओं से जुड़ी थी। जहाज पर सभी लोगों को रखने के लिए titanic को लगभग 60 लाइफ बोट की आवश्यकता थी। मुख्य डिजाइनर अलेक्जेंडर कार्लाइल ने जहाज को केवल 48 नावों से लैस करने की योजना बनाई, लेकिन अंततः ये संख्या और भी घटाकर 20 कर दी गई। ये पूरी तरह से कॉस्मेटिक कारणों से किया गया था क्योंकि डेक 48 के साथ बहुत अव्यवस्थित लग रहा था। इन 20 नौकाओं में सवार सभी लोगों में से केवल 1/3 लोग ही बैठ सकते थे। हैरानी की बात यह है कि जीवन रक्षक नौकाओं की इतनी भारी अपर्याप्त मात्रा तकनीकी रूप से वैध थी। उस समय के कानूनों के अनुसार नावों की संख्या यात्रियों की संख्या पर नहीं, बल्कि जहाज के टन भार पर निर्भर करती थी। इसके अलावा titanic के निर्माण के समय समुद्री जहाजों पर लाइफ बोट अभ्यास मानक अभ्यास था। इस तरह चालक दल किसी आपातकालीन स्थिति के लिए यात्रियों को तैयार कर सकता है, लेकिन titanic पर इस तरह की ड्रिल कभी नहीं हुई थी। जिस दिन titanic डूबा उस दिन सुबह कैप्टन एडवर्ड जॉन स्मिथ ने निर्धारित ड्रिल रद्द कर दी।
उनके निर्णय के कारणों को कोई नहीं जानता, विशेष रूप से इस तथ्य पर विचार करते हुए कि अन्य जहाज उस क्षेत्र में पानी में बर्फ के बारे में चेतावनी दे रहे थे। शायद यही कारण है कि चालक दल को लाइफबोट लॉन्च करने में मानक 10 मिनट के बजाय आधे घंटे से अधिक का समय लगा। कुछ लोग कैप्टन स्मिथ को लाइफबोट के पहले बैच को आधा खाली छोड़ने की अनुमति देने के लिए भी दोषी मानते। पहला जत्था आधा खाली छोड़ने वाला जीवन रक्षक नौकाओं का भी पहला जत्था था। अन्य 65 सीटों वाली पहली नाव में केवल 27 यात्री थे। उन्हें पूरा क्यों नहीं पैक किया गया? शुरुआत में लोग जहाज छोड़ने के लिए अनिच्छुक थे और उन्हें एहसास नहीं था कि वे गंभीर खतरे में थे। 2012 में शोधकर्ताओं को पता चला कि कैप्टन स्मिथ नेविगेशन में अपनी पहली परीक्षा में असफल हो गए थे। आखिरकार वो पास हो गया, लेकिन कौन जानता है, शायद इस आपदा में इसकी भी अपनी भूमिका रही होगी। जैसे ही titanic डूब रहा था, चालक दल ने कई संकट संकेत भेजे। हालांकि पास में नौकायन कर रहे एक जहाज कैलिफोर्नियाई ने आकाश में आपातकालीन भड़कने वाले शॉट को नजरअंदाज कर दिया। इस तथ्य के सामने आने के बाद बाद में कैलिफोर्निया के कैप्टन को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा, लेकिन आधुनिक शोधकर्ता उसकी बेगुनाही साबित करने में कामयाब रहे। खैर, देर आए दुरुस्त आए। titanic के संकेतों पर किसी का ध्यान नहीं जाने का कारण बारूदी सुरंगों की घटना हो सकती है। बारूदी सुरंगें प्रकाश अपवर्तन का एक रूप है। जब ठंडी हवा की परतें गर्म हवा की परतों के नीचे स्थित होती हैं, तो ये थर्मल व्युत्क्रमण का कारण बनती। थर्मल व्युत्क्रमण बदले में प्रकाश को असामान्य रूप से अपवर्तित करता है। संक्षेप में, ये सब मृगतृष्णा पैदा करता है और ऐसी मृगतृष्णाएं उस क्षेत्र में चलने वाले कई अन्य जहाजों द्वारा दर्ज की गई। इतिहासकार टिम माल्टिन भी आश्वस्त हैं कि उस रात प्रकाश का अपवर्तन ही वो कारण हो सकता है जिसके कारण निगरानीकर्ता हिमखंड से पूरी तरह चूक। ये पहली बार है कि कोई जहाज आसमान में देखा गया है और यह कोई संयोग नहीं है कि यह पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। आपराधिक लापरवाही, संयोगों की दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण श्रृंखला, आग या बर्फ, जो कुछ भी था, इसने सैकड़ों लोगों की जान ले ली और आज भी वैज्ञानिकों का दिमाग व्यस्त रहता है। देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपने इस वीडियो का आनंद लिया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।